Hello everyone, welcome to our YouTube channel. तो इस टाइम अपडेट आ रहा है यूपी की तरफ से। यूपी में जो एमबीबीएस का बीडीएस का काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो अनाउंस हो चुका है। तो मैं आपको बताऊंगा उसके लिए क्या-क्या करना होगा। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि आप वेबसाइट सही से खोलें, क्योंकि और भी बहुत तरह की वेबसाइट आपको देखने को मिलेंगी अगर आप गूगल पे search करते हो। तो आपको सबसे पहले खोलना है यहाँ पे U P NEET dot G O V dot in. अगर आप ये साइट ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का आपको जो स्क्रीन पे इंटरफेस दिख रहा है ऐसा दिखने को मिलेगा। और साथ-साथ आपको स्क्रीन पे कुछ एक आपको एक मूवमेंट होती है, एक चीज़ दिखाई देगी जिसका देखो आपको सामने मैं दिखाऊंगा। तो देखो ये लिखा आ रहा है registration of UP NEET UG 2020 will be available soon. तो रजिस्ट्रेशन जल्दी स्टार्ट हो जाएगी, उसका शेड्यूल मैं आपको बताऊंगा। लेकिन अगर अगर आप अभी रजिस्ट्रेशन करने की कोशिश करोगे तो देखो ये यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको दिखेगा कि online registration for UP NEET UG 2020 will be available very soon. ठीक है, रजिस्ट्रेशन जल्दी शुरू हो जाएगी। मैं आपको शेड्यूल दिखा देता हूँ, उसके लिए आपको कहाँ जाना होगा। तो देखो सबसे पहले आपको देखो ये दो ऑर्डर आए हुए हैं, एक गवर्नमेंट ऑर्डर है और एक नोटिफिकेशन है। तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन वाले जो यहाँ पे जो नोटिस आया वो इसको आपने ओपन कर लेना है। ठीक है, आप ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह से ये आपकी पीडीएफ फाइल खुल जाएगी। ठीक है, तो हम सबसे पहले चलते हैं इसको पढ़ते हैं। ठीक है, तो इसमें लिखा है देखो office of the director general medical education and training Uttar Pradesh, जहाँ पे इनका ये हेड ऑफिस है। ठीक है, अब यहाँ से ये जो इन्होंने जो नोटिस रिलीज किया इसमें देखो लिखा है कि देखो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, ये गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस और government dental colleges, private dental और गवर्नमेंट डेंटल कॉलेजेस के लिए यहाँ पे ये राउंड होने वाला है। जो ये काउंसलिंग है ये होने वाली है। आयुष के लिए भी स्टार्ट नहीं हुआ है, जैसे ही होगा मैं अपडेट कर दूंगा चैनल पे। देखो सबसे पहले आपकी होगी रजिस्ट्रेशन। अब वो कब स्टार्ट होगी, वो होगी फिफ्थ नवंबर को, यानी कि आज। आज से ये शुरू होएगी चार बजे से, शाम चार बजे से। ये मैं वीडियो अभी सुबह डाल रहा हूँ, तो शाम को आपकी रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो जाएगी और ये चलेगी एट्थ नवंबर तक। एट्थ नवंबर 2020 तक आपकी ये चलने वाली है। आपको तीन दिन का टाइम मिलेगा, आप इसमें अपने रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। ठीक है, अब रजिस्ट्रेशन में आपको क्या-क्या देना होगा, अपने अपने डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे अपने वेरीफाई करने हैं कि हाँ जो आपने नीट के टाइम पे दिए थे आपके वो डॉक्यूमेंट्स हैं या नहीं है। और आपको वहाँ पे अपना नाम वगैरह चेक करना होगा, रजिस्ट्रेशन जो फीस होगी आपको वो भरनी होगी। जब आप ये सब कर देंगे उसके बाद आपको अपने डॉक्यूमेंट्स होंगे वो वेरीफाई कराने होंगे। देखो ऑनलाइन वेरिफिकेशन क्या होती थी पहले डॉक्यूमेंट्स की, पहले हुआ करती थी, लेकिन अब क्या हो गया, जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है वो आपको सेंटर पे जाना पड़ेगा। आपको सेंटर है वो आपको अनाउंस हो जाएगा कि अब आपको कहाँ पे वेरिफिकेशन कराने अपने डॉक्यूमेंट्स की जाना है। ठीक है, आपको जहाँ भी पास पड़े, जैसे सहारनपुर, मेरठ, लखनऊ और जितनी भी वाराणसी है, आगरा, इन सब जगह पे जो सेंटर आता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, आपको वहाँ जाके अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं। आपको वहाँ पे फिर अपनी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करानी है। वो जो चलेगा आपका वो चलेगा सिक्स नवंबर टू नाइन्थ नवंबर, आपके ये तीन दिन चलने वाला है। तो पहले क्या होगा, इतने से इतने मार्क्स वाले दिन बुलाए जाएंगे, फिर अगले दिन कम वाले, फिर उससे दिन और कम मार्क्स वाले बच्चे बुलाए जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका शुरू हो जाएगा सिक्स नवंबर को, ठीक है। सिक्स नवंबर को होगा बारह बजे दोपहर में, और जो अदर डेज होंगे उसमें सुबह नौ बजे ये शुरू हो जाएगा, ठीक है। जब आप डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाएंगे उसके उसी टाइम ही जब आप ये डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाएंगे तो आपको ऑनलाइन चॉइस फिलिंग करनी होगी, ठीक है, उसी टाइम ही। तो ऑनलाइन चॉइस फिलिंग आपको कब करनी होगी, देखो जहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाइड होंगे वहाँ पे आपको वो बता देंगे आपके वेरीफाइड हो चुके हैं, फिर उसके बाद आप अपनी चॉइस फिलिंग कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ही आपने चॉइस फिलिंग कर ली अपने डॉक्यूमेंट्स वेरीफाइड होने के बाद, और वो तीन दिन चलने वाली है, चार दिन चलने वाली है, सिक्स नवंबर टू, क्योंकि देखो नाइन्थ नवंबर तक डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगी, इसके बाद एक और दिन मिलता है टेंथ नवंबर तक का, ठीक है। आपने अपने डॉक्यूमेंट्स करा ली, चॉइस फिलिंग कर ली, अपने प्रेफरेंस वाइज अपने कॉलेज सेलेक्ट करने हैं। देख पहले आपने देखना है कि आपको फीस वो जो अफोर्डेबल लग रही है नहीं लग रही, कई कॉलेजेस की फीस ज़्यादा भी है, बहुत ज़्यादा है, तो आपको वो सब देख के भरना है, ठीक है। आप पहली प्रायोरिटी गवर्नमेंट को दे सकते हैं, सेकंड प्रायोरिटी प्राइवेट को दे सकते हैं, ठीक है। फिर क्या होगा आपका date of declaration of list of registered candidates, तो नाइन्थ नवंबर को वो उन कैंडिडेट्स की लिस्ट निकल आएगी जिन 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 कैंडिडेट्स ने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करा ली है, ठीक है। वो निकलेगी आपकी नाइन्थ नवंबर को, नाइन्थ नवंबर को आपकी निकल जाएगी। उसके बाद आपको क्या करना है, डिक्लेरेशन ऑफ, आपको कुछ नहीं करना है, आपका जो सीट अलॉटमेंट है, अगर आपको सीट अलॉट हुई होगी तो वो आपको रिजल्ट में पता चल जाएगा कि आपको इस बार एडमिशन मिलेगा। फर्स्ट राउंड की बात कर रहा हूँ मैं, सेकंड की नहीं, सेकंड का भी बाद में आएगा, ये फर्स्ट राउंड का है, ठीक है। तो डिक्लेरेशन के बाद क्या होगा, आपको इलेवंथ ट्वेल्थ नवंबर को दो दिन रिजल्ट में निकलेगा आपका, तो आपको वहाँ चेक करना है कि आपको कॉलेज अलॉट हुआ है या नहीं हुआ, ठीक है। उसके बाद आपको ट्वेल्थ नवंबर टू एटीन्थ नवंबर यहाँ पे आपको अलॉटमेंट लेटर मिल जाएगा, ठीक है। मतलब इनका कहने का मतलब है कि ये, ये जो दिन है, देखो ट्वेल्थ नवंबर टू एटीन्थ नवंबर, इन दिनों में आपको अलॉटमेंट लेटर आपकी वेबसाइट पे रहेगा, उसके, उसके बाद हट जाएगा। तो इन्हीं दिनों में आपने अलॉटमेंट लेटर को निकलवा लेना, उसका प्रिंट आउट करवा लेना। प्रिंट आउट करवा के आपने क्या करना है, आपने जाना है कॉलेज में, जहां भी आपको कॉलेज अलॉट हुआ है। अगर कॉलेज अलॉट नहीं हुआ तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, आपको वेट करना है सेकंड राउंड का। सेकंड राउंड में चांस होगा, अगर तब भी नहीं मिलता तो आपको वेट करना है मोपअप राउंड का, ठीक है। मोपअप राउंड का वेट अगर आपने कर लिया तब भी नहीं मिलता, उसके बाद एक और राउंड होता है उसमें मिल सकता है, ठीक है। मैं इसके बारे में बाद में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं जिनको कॉलेज मिल चुका है। तो देखो ट्वेल्थ टू एटीन नवंबर जिन जिनको अलॉटमेंट लेटर जिनका निकल आएगा उनको जाना है कॉलेजेस में। अब कॉलेजेस में उनको वहाँ की जो फीस होगी वो तो वो भरनी होगी स्टार्टिंग में, जो भी वो मांगेंगे, और वो मांगेंगे डॉक्यूमेंट्स, आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स मांगेंगे, ठीक है। तो आपको वहाँ पे सबमिट करा देने हैं। उससे क्या हुआ, आपकी श्योरिटी हो जाएगी कि आप कॉलेज छोड़ नहीं सकते। उसके बाद आपके वहाँ पे कॉलेज में एक सिक्योरिटी बॉन्ड होती है, वो भी आपको भरनी होती है। कई कॉलेज में होती है और कई में नहीं होती है, कई दिखाते भी नहीं है। तो आपको पहले चीज़ उनसे जाके पूछनी है कि हाँ आप हमें जो डॉक्यूमेंट, जो सिक्योर बॉन्ड होती है वो आप भरवाएंगे, अगर भरवाएंगे तो कितने लाख की भरवाएंगे, क्योंकि अगर आप बीच में कॉलेज को छोड़ जाते हो तो आपकी जो, जो आपकी फ़ीस होती है आपको वो पूरी देनी होती है। ये कई कॉलेजेस में क्या होता है, आपको कॉलेजेस पूरा करने के बाद आपको एक से दो साल आपको किसी रूरल एरिया में आपको ड्यूटी करनी होती है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो ये बहुत, ये चीज़ें बहुत मुश्किल हो जाती हैं। तो आपको पहले वहाँ पे बॉन्ड के लिए आपने पूछना है, अगर आप, ठीक है, आपने ये सब पूछ के ही वहाँ पे किसी कॉलेज में एडमिशन लेना है, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज हो या सेमी गवर्नमेंट हो या वो प्राइवेट कॉलेज हो, ठीक है। उसके बाद आपका डेट ऑफ एडमिशन, देखो, देखो आपको ये जो दिन मिले हैं ट्वेल्थ नवंबर टू एटीन्थ नवंबर, इसमें आपको अलॉटमेंट लेटर निकलवा के आप इन दिनों में से ट्वेल्थ, थर्टीन, सेवनटीन, एटीन्थ, इन किन्हीं भी दिनों में से आप जा सकते हैं कॉलेज में एडमिशन कराने, ठीक है। ये कॉलेज में करा लेंगे। अब इसके बाद जो नीचे की, देखो मैं आपको पढ़ के बताता हूँ, ये लिखा है कि for participating in counselling NEET UG 2020, जिनको भी काउंसलिंग करानी है उनको टू थाउजेंड रुपीज़ फीस देनी होगी, रजिस्ट्रेशन करानी होगी, जो कि नॉन रिफंडेबल होगी आपकी, ठीक है। और मैंने आपको वेबसाइट स्टार्टिंग में बता दी थी, वो वेबसाइट होगी U P NEET dot G O V dot in, ठीक है। अब अगला देखो पॉइंट लिखा है, online registered candidates will have to get their documents verified at the nodal centre. जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि आपको अपने अपने नोडल सेंटर में जो भी आपको पास लगेगा वो आपको जब रजिस्ट्रेशन कराओगे ना वो आपसे पूछ लेंगे कि आपको कौन सा सेंटर पास पड़ रहा है, आपको कहाँ जाना चाहते हो, ठीक है। आपने फिर वहीं पर ही भरना जहाँ आपको पास लगे, ठीक है। अब देखो नीचे एक और लाइन लिखी है इसमें, candidates will to, candidates have, candidates have to deposit security fee. देखो थर्टी थाउजेंड आपको गवर्नमेंट कॉलेज के लिए करानी है, अगर आपने गवर्नमेंट कॉलेज को प्रेफरेंस देनी है, वहाँ पे एडमिशन लेना है, आपको लगता है आपके मार्क्स अच्छे हैं और गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। और टू लाख आपको, टू लाख कराने हैं आपको प्राइवेट कॉलेज के लिए, ठीक है। और ये जो, ये जो अमाउंट है वन लाख, ये करानी है डेंटल सीट्स के लिए। आपको इसमें आपको बनाना है, यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे ड्राफ्ट बनवाना, आप किसी भी बैंक में जाके ड्राफ्ट बनवा सकते हैं, वो आपके अकाउंट से पैसे निकाल के आपके एक ड्राफ्ट बना देंगे, जहाँ पे वो जो टू लाख का होगा या वन लाख का होगा या थर्टी थाउजेंड का होगा, उस ड्राफ्ट को आप, आपने ले जाके वहाँ पे सबमिट कराना होता है नोडल सेंटर में, जहाँ पे आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे ये मांगते हैं, आपको ध्यान रखना है इन सब चीज़ों का। इफ कैंडिडेट एलिजिबल, अगर कोई कैंडिडेट एलिजिबल है गवर्नमेंट स्टेट कोटा के लिए, such candidates can participate for both government and private. तो वो प्राइवेट में भी एलिजिबल होंगे और जो गवर्नमेंट है उसमें भी एलिजिबल होंगे। तो उनको जो सिक्योरिटी मनी देनी होगी वो देनी होगी two lakh and by submitting one lakh for dental, ठीक है, मेडिकल एंड डेंटल। अब फिफ्थ पॉइंट है, only those candidates will be eligible for choice filling whose original documents have been verified. जिनके भी जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो वेरीफाई हो जाएंगे, सिर्फ वही पार्टिसिपेट कर सकते हैं काउंसलिंग में, ठीक है, और जिनके सिक्योरिटी फीस आ जाएगी।
ठीक है। अगला पॉइंट पढ़ते हैं, सिक्स पॉइंट है, during choice filling candidate should take care of. देखो आपको ध्यान रखना है जब भी आप कॉलेज लोगे, ठीक है, और कौन, कौन से कोर्स में लोगे, यानी कि मैं मेडिकल एमबीबीएस में लोगे या बीडीएस में लोगे, आपको ये चीज़ें ध्यान रख के करनी है, ठीक है। अगर आपसे गलती से अगर आप एडमिशन नहीं लेते हैं तो आपकी जो सिक्योरिटी मनी है will be, if admission is not taken और आफ्टर एडमिशन रिजाइनेशन is submitted, अगर आप रेजिग्नेशन दे देते हो तो सिक्योरिटी मनी आपको मिल जाएगी, ठीक है, 1st round में मिल जाती है। और रजिस्ट्रेशन शुड इंश्योर टू, आपको जब भी जब आप एडमिशन के टाइम पे जब आप अपनी चॉइस फिल कर दोगे उसके बाद चॉइस आपको लॉक भी करनी है वहाँ पे, ठीक है, वरना आपकी जो सीट है वो कंसीडर अगर आपको अलॉटमेंट होती है वो नहीं मिल पाएगी। तो आपको देखनी है चॉइस फिलिंग भी करनी है, चॉइस लॉक भी करनी है, ठीक है। और जो आपके अपडेट होंगे वो आपको मिलते रहेंगे। देखो दो साइट्स हैं, U P NEET dot G O V dot in और U P D G M E dot in, ठीक है। तो ये जो यूपी की तरफ से अपडेट आया था 1st round के लिए MBBS BDS counselling के लिए, तो मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और अपडेट्स जानना चाहते हैं अगर आप और स्टेट्स के लिए, तो आप वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को शेयर करते हैं अपने दोस्तों तक या अपने रिलेटिव तक जो भी इस बार नीट जिन्होंने दिया है, ठीक है।